Hello friends, good morning. आज का हमारा टॉपिक है मनी मैनेजमेंट या धन धन व्यवस्थापन। धन व्यवस्थापन क्या होता है, आज इसके बारे में हम पूरे डिटेल से पढ़े थे, पढ़ेंगे। और कल का क्या टॉपिक था हमारा, कल हम पढ़े थे वर्क सिंप्लीफिकेशन टेक्निक। कल हम पढ़े थे वर्क सिंप्लीफिकेशन के तकनीकी के बारे में पूरे डिटेल से पढ़े थे। इसमें कितने सिद्धांत हैं, क्या यंत्र में आते हैं, क्या उपकरण में आते हैं, सब कुछ हम अच्छे से देखे थे। और कल वाला टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, उसको अच्छे से पढ़ेंगे सब लोग, क्योंकि जो वर्क सिंप्लीफिकेशन में जो जो चार्ट आते हैं, पाथवे चार्ट, प्रोसेस चार्ट, ये सब जो चार्ट है इससे क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। इसमें जो सिंबल्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इसमें मैच करने के लिए बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, अभी हम पढ़ रहे हैं होम साइंस का फर्स्ट पार्ट पढ़ रहे हैं, home management. Home management end होने के बाद ये पूरा सिलेबस हमारा, जब ये home management ख़त्म हो जाएगा, इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे TEXTILE, वस्त्र विज्ञान, उसके बाद फिर NUTRITION, फिर क्या होगा, सी डी आएगा, फिर हमारा ये चारों हम पढ़ेंगे, चारों पार्ट हम डिस्कस करेंगे एक के बाद एक करके। तो आज का हमारा क्या है, और इसमें क्या होगा, जो संडे आएगा, संडे के दिन हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जो अभी मैनेजमेंट चल रहा है तो मैनेजमेंट के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं मैं सब ऐड करूँगी, सब संडे को हम सॉल्व करेंगे। तो अब हम पढ़ लेते हैं अपना टॉपिक। आज का हमारा क्या टॉपिक है, आज का हमारा टॉपिक है मनी मैनेजमेंट, धन का व्यवस्थापन। तो पहले हम जान लेते हैं कि आय क्या होता है। धन, जहाँ भी धन, जहाँ भी मनी का मनी शब्द आता है वहाँ से आय जुड़ी होती है। तो आय क्या होता है, आय एक प्रकार का प्रयास होता है। प्रयास के बदले में जो भी पैसे हमें मिलते हैं वो क्या होते हैं, वो हमारे आय होते हैं। और उन आय जो हमारे पास पैसे आते हैं, जो हमारे आय होते हैं, अपने आय के हिसाब से हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, जिससे हमें क्या मिलती है, हमें संतुष्टि मिलती है, हमें खुशी मिलती है। तो आय क्या होता है, आय एक प्रकार का प्रयत्न है। आय क्या है, आय क्या होता है, एक प्रकार का प्रयत्न होता है। ये प्रयत्न कैसा हो सकता है, ये मानसिक हो सकता है और ये शारीरिक भी हो सकता है। मानसिक कैसे हो सकता है, मेंटल एफर्ट कौन लगाते हैं, जैसे टीचर हो गए, जो भी जो भी लोग मेंटल एफर्ट लगाते हैं, जो भी मानसिक काम करते हैं, मतलब जहाँ भी जिसका माइंड काम करता है वो क्या होगा, मानसिक प्रयास होगा। यहाँ इसमें कौन आएगा, टीचर, टीचर आ जाएंगे, इसमें टीचर हो गए। और इसमें जो शारीरिक प्रयास करते हैं वो कौन से, वो उसमें कौन लोग आते हैं, तो उसमें मजदूर लोग आते हैं। इसमें कौन आएगा, मजदूर। और जो टीचर होते हैं इनको क्या मिलती है, टीचर को जो पैसे, जो आय मिलती है उसे क्या कहते हैं, जो टीचर को पैसे मिलते हैं मंथली मिलते हैं उनको क्या कहते हैं, सैलरी कहते हैं या वेतन। इनकी आय को क्या कहा जाता है, सैलरी।
या वेतन कहा जाता है। लेकिन जो शारीरिक परिश्रम करते हैं, जो फिजिकल एफर्ट लगाते हैं, इनको जो आय मिलती है, जिनकी जो इनकम होती है, उसको क्या कहते हैं, उसको मजदूरी कहते हैं। जो जो भी फिजिकल एफर्ट लगाते हैं, उनके जो पैसे मिलते हैं उनको, उसको क्या कहते हैं, उसको मजदूरी कहते हैं। उसको हम सैलरी या वेतन नहीं कह सकते। इसको क्या कहते हैं, इनको मजदूरी कहते हैं। आय क्या होती है? आय एक प्रकार का एफर्ट है, एक प्रकार का प्रयास होता है। इससे क्या होता है, इस इसी एफर्ट से हमें क्या मिलता है, इसी एफर्ट से हमें आय मिलती है। जब आय मिलती है तो हम क्या करते हैं, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, फिर हमें क्या होती है, हमें संतुष्टि मिलती है। ये हो गया आय। आय क्या है? आय एक प्रकार का प्रयत्न है, एक प्रकार का एफर्ट है। ये शारीरिक भी हो सकता है, ये मानसिक भी हो सकता है। जब जब हम एफर्ट लगाते हैं, एफर्ट के बदले में जो पैसे, जो धन हमारे पास आते हैं वो क्या होते हैं, आय होते हैं। जिसका जिसका प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं, तो उसका प्रयोग हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करते हैं। और जो हमारी आवश्यकताएँ पूर्ति होती हैं, जब हमारी आवश्यकताएँ पूरी होने लगती हैं तो क्या होती है, हमें क्या मिलती है, हमें बहुत खुशी मिलती है, हमें बहुत ही ज़्यादा संतुष्टि मिलती है। तो ये आय है। अब हम देखेंगे तो आय को कमाने के कितने तरीके हैं, आय को कितने तरीके से इकट्ठा किया जाता है या अर्न किया जाता है। तो पहले हम देखते हैं आय को कमाने के तरीके, पैसे कमाने के तरीके। पैसे कमाने के दो तरीके हैं जो हमारी बुक में दिए गए हैं। एक तो होता है उपार्जित आय, उपार्जित आय, और एक क्या होता है, अनुपार्जित आय। इसको क्या कहते हैं, अर्न इनकम कहते हैं और इसको अनअर्न इनकम कहते हैं। तो जो उपार्जित आय होती है इसमें क्या होता है, ये ऐसा आय है जहाँ पर हम अपना एफर्ट लगाते हैं, हमें प्रयास करना पड़ता है। उपार्जित आय को कमाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, प्रयास करना पड़ता है, हमें एफर्ट लगाना पड़ता है। उपार्जित आय क्या होता है, इसे कमाने के लिए यह ऐसा आय है जहाँ हमें प्रयत्न करना पड़ता है। इसमें कौन-कौन आते हैं, इसमें मेंटल एफर्ट वाले भी आ जाएंगे और फिजिकल एफर्ट वाले भी आ जाएंगे। तो इसमें क्या आएगा, इसमें एक जगह टीचर लिख देती हूँ यहाँ पे और यहाँ पे मजदूर।
उपार्जित आय क्या होती है? उपार्जित आय वह आय होती है जहाँ पर हमें प्रयत्न करने की ज़रूरत है, हमें प्रयास करना पड़ता, हमें एफर्ट लगाना पड़ता है, वहाँ से जो आय मिलती है हमें वो उपार्जित आय होती है। और इसमें कौन से आते हैं? टीचर टीचर भी आ गए, मजदूर आ गए, शारीरिक प्रयास करने वाले आ गए और मानसिक प्रयास, मेंटल एफर्ट लगाने वाले भी आ जाते हैं इसमें और फिजिकल एफर्ट लगाने वाले भी आ जाते हैं। अब देखते हैं हम अनुपार्जित आय क्या होता है। अनुपार्जित आय ऐसा आय होता है जहाँ पे हमें एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, हमें प्रयत्न नहीं करना पड़ता, हमें गिफ्ट के रूप में मिल जाता है। ये अनुपार्जित आय क्या होती है? यहाँ पर ऐसा आय है ये जहाँ हमें प्रयत्न करने की ज़रूरत नहीं होती। इसमें क्या क्या आते हैं? जैसे हमारे पेरेंट्स का जो भी, हमारे पेरेंट्स के जितने भी धन है, जो भी है उनकी संपत्ति, वो क्या है, हमें मिल जाती है, बाद में आगे चलकर हमें मिल जाती है। तो वो वो क्या हो गया, अनुपार्जित आय, किसी ने हमें गिफ्ट दे दिया वो हो गए। तो इसमें क्या आता है, इसमें आ गई संपत्ति, माँ बाप की संपत्ति, संपत्ति आ गई और क्या आ गया, गिफ्ट, लॉटरी। बिना परिश्रम के जो जो भी धन इकट्ठा हो या जो आय आए हमारे पास वही होती है अनुपार्जित आय। इसमें हमारे पेरेंट्स की संपत्ति आ गई, गिफ्ट आ गया और लॉटरी आ गई। तो ये होते हैं तरीके पैसे अर्न करने के। दो तरीके हैं, उपार्जित आय और अनुपार्जित आय। उपार्जित आय में हमें एफर्ट करने की ज़रूरत होती है, मेंटल एफर्ट और फिजिकल एफर्ट। और जो अनुपार्जित आय अनअर्न्ड इनकम होती है, इसमें क्या होता है, एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं होती, ये हमें गिफ्ट में मिल जाते हैं। जैसे कि हमारे पेरेंट्स की संपत्ति हुई, गिफ्ट हुआ और लॉटरी हुई। तो ये हैं पैसे कमाने के तरीके। अब हम देखते हैं कि आय के कितने प्रकार हैं। आय के कितने प्रकार हैं। आय के प्रकार, आय के प्रकार, आय के कितने प्रकार हैं? तो आय के तीन प्रकार होते हैं। पहला होता है मौद्रिक आय, दूसरा होता है वास्तविक आय और तीसरा होता है मानसिक आय। पहला क्या, कौन सा आय है? तो पहला है मौद्रिक आय, मौद्रिक आय। दूसरा कौन सा है? वास्तविक, वास्तविक आय। और तीसरा कौन सा है? मानसिक, मानसिक आय। आय तीन प्रकार के होते हैं, पहला है मौद्रिक आय, दूसरा है वास्तविक आय और तीसरा क्या है, मानसिक आय। तो पहला हम देखते हैं मौद्रिक आय क्या होता है। जो आय पैसों के रूप में हमें मिलता है, जो आय पैसे के फॉर्म में हमारे पास आता है वो क्या होता है, मौद्रिक आय होता है। मौद्रिक आय कौन सा आय है? मौद्रिक आय वह आय होता है जो हमें पैसे के फॉर्म में मिलता है, इसे कहते हैं मौद्रिक आय। मौद्रिक आय कौन सी आय है? जो पैसे के रूप में मिलता है। जैसे सौ रुपये हो गए, एक हज़ार हो गए, पाँच सौ हो गए, पाँच हज़ार हो गए। ये क्या है, जो भी हमें मुद्रा के रूप में, जो भी हमें पैसे के रूप में मिल रहा है वो क्या हो गया, मौद्रिक आय। अब ये किस पे, किस पे डिपेंड करता है, तो ये हमारे एफर्ट पे डिपेंड करता है। जैसे जिसका एफर्ट लगेगा जहाँ पर, उसी तरह के वैसे ही उसके इनकम आएंगे, वैसे ही उसके पैसे होंगे। तो मौद्रिक आय क्या है, मौद्रिक आय वह आय है जो हमें पैसे के फॉर्म में मिलता है। जैसे कि सौ रुपये हो गए, एक हज़ार हो गए, पाँच सौ, पाँच हज़ार, मतलब कुछ भी हो गए। और मौद्रिक आय में एक क्या होती है, इसमें क्या होती है, परचेज पावर होता है। मौद्रिक आय में क्या होती है, जब हमारे पास मुद्रा रहती है तो हम कोई चीज़, दुनिया की कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जिसे हम खरीद ना सकें पैसों से। जितने भी मार्केट में बिकने वाले चीज़ हैं, तो कोई मार्केट में बिकने वाले ऐसे कोई भी चीज़ नहीं हो जिसे हम पैसे से नहीं खरीद सकते। तो ये होता है मौद्रिक आय में परचेज पावर होती है, खरीदने की शक्ति होती है। तो मौद्रिक आय यह हो गया। अब हम आते हैं वास्तविक आय, रियल। वास्तविक आय को क्या कहते हैं, रियल इनकम कहते हैं। रियल इनकम में क्या होता है, पैसे खर्च करके वस्तुओं को, सेवाओं को प्राप्त करना होता है। इसमें क्या होता है, वास्तविक आय क्या होता है कि पैसे खर्च करके हमें वस्तुएं या सेवाएं मिलती है। मतलब इसमें क्या होता है, जो मौद्रिक आय है उसे खर्च करने पड़ते हैं इसमें, तब जाके हमें वस्तु या सेवाएं मिलती हैं। ये हो गया वास्तविक आय। वास्तविक आय क्या होता है, तो वास्तविक वह आय वह आय है जिसमें मौद्रिक आय को खर्च करने पड़ते हैं, पैसे लगाकर, पैसे खर्च कर वस्तुओं, सेवाएं, सेवाओं को, को प्राप्त करना, प्राप्त करना। वास्तविक आय में हमें मौद्रिक आय को खर्च करना पड़ता है, तब जाके हमारी क्या मिलती हैं, हमें वस्तुएं या सेवाएं प्राप्त होती हैं। वास्तविक आय भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्रत्यक्ष आय है, दूसरा अप्रत्यक्ष आय है। क्या है, पैसे खर्च कर वस्तुओं को प्राप्त करना ही वास्तविक आय होता है, लेकिन ये भी दो प्रकार के होते हैं। जो वास्तविक आय हैं वो दो प्रकार के हैं। क्या क्या है इसमें, वास्तविक आय दो प्रकार की है, प्रत्यक्ष आय और इसमें क्या है? अप्रत्यक्ष आय। प्रत्यक्ष आय में कौन से आय आते हैं? बिना पैसे खर्च किए सेवाओं की पूर्ति होना। क्या है? प्रत्यक्ष आय में क्या होता है? बिना पैसे खर्च किए सेवाओं की पूर्ति करना ही क्या होता है? प्रत्यक्ष आय होता है। तो इसमें क्या आते हैं? बिना पैसे खर्च किए सेवाओं की पूर्ति करना प्रत्यक्ष आय आते हैं। बिना पैसे खर्च किए, बिना पैसा खर्च किए प्रत्यक्ष आय होता है। क्या होता है? हमारे उद्देश्यों की पूर्ति होती है। इसमें क्या आते हैं? बिना पैसे खर्च किए जब हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, हमें सेवाएं या वस्तुएं मिल मिल जाती हैं, तो इसमें क्या होता है कि जैसे कोई गृहिणी हमारे घर में है, वो सिलाई कर रही है, तो जब वो सिलाई करेगी तो क्या होगा, जो पैसे हमारे बाहर जा रहे थे वो पैसे घर में बचने लगेंगे। तो इससे क्या होगा, प्रत्यक्ष आय में आता है। और क्या हो गया, बागवानी से फलों एवं सब्जियों को प्राप्त करना, जो घर के जो घर के पास के खेत वगैरह होते हैं जहाँ से भी हम फल या सब्जियाँ उगाते हैं, अगर उसे मार्केट से ना खरीद कर हम घर में ही उगा लें तो पैसे बचेंगे। और जो बच्चे ट्यूशन के लिए बाहर जाते हैं, अगर कोई शिक्षक घर में है या कोई पढ़ा लिखा है तो घर के बच्चों को ट्यूशन वो घर में ही दे दे, तो ये सब क्या होता है, ये प्रत्यक्ष आय में आते हैं। प्रत्यक्ष आय में क्या आते हैं, बागवानी से सब्जी प्राप्त करना, सिलाई हो गए इसमें, और क्या हो गया इसमें, ट्यूशन पढ़ाना। मतलब जो घर के लोग हैं, घर के ही लोग, घर के जितने भी कार्य होते हैं, जितने भी पैसे देकर जो कार्य करवाए जाते हैं वो खुद ही कर लें, तो इसमें क्या हो गया, ये प्रत्यक्ष आय में आ जाता है। ये होता है प्रत्यक्ष आय। प्रत्यक्ष आय कौन सा आय होता है, बिना पैसे खर्च किए ही हमारे वस्तुएं एवं सेवाओं की पूर्ति हो जाती है, वो होता है प्रत्यक्ष आय। वहीं पे अप्रत्यक्ष आय क्या होता है, अप्रत्यक्ष आय वह आय होता है जिसमें पैसे खर्च करने पड़ते हैं। जैसे ऐसी वस्तुएं खरीद लो, क्या होता है अप्रत्यक्ष आय, क्या होता है अप्रत्यक्ष आय, वो आय होते हैं जिसमें पैसे खर्च करने पड़ते हैं हमें। अप्रत्यक्ष आय क्या होते हैं, अप्रत्यक्ष आय में पैसे खर्च कर वस्तुओं एवं सेवाओं को प्राप्त करना, वस्तुओं को प्राप्त करना। अप्रत्यक्ष आय में पैसे खर्च करके वस्तुओं एवं सेवाओं को प्राप्त किया जाता है। अब इसमें क्या आएंगे, जैसे कम पैसे में पौष्टिक चीज़ें खरीदना, पौष्टिक आहार खरीद कर रख देना। अब और किस इसमें क्या आएगा, जैसे छोटे बच्चे उनके ड्रेस खरीदने हैं, उनके कोई भी ड्रेस खरीदने हम जा रहे हैं तो थोड़े से बड़े लेंगे, थोड़े से लंबे लेंगे तो क्या होगा, ज़्यादा टाइम तक चलेगा। इससे हमारे क्या होंगे, ये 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 सब क्या आते हैं, अप्रत्यक्ष आय में आते हैं। कम पैसे में कम मनी खर्चा करके हम अच्छे से अच्छे या डिज़ाइनर वस्तु को ख़रीदना, या तो ऐसी वस्तुएँ ख़रीदना जिसका कलर या जिसका रंग जल्दी ना जाए और वो वस्तुएँ क्या हो, टिकाऊ हो, ये सब क्या हो गया, अप्रत्यक्ष आय। अप्रत्यक्ष आय क्या होते हैं, इसमें पैसे खर्च करने पड़ते हैं, पैसे खर्च करके हमें वस्तुएँ एवं सेवाओं को प्राप्त करते हैं। इसके उदाहरण में इससे इसके एग्जाम्पल में क्या आएगा, इसके एग्जाम्पल में क्या आएगा, तो इसके एग्जाम्पल में ये आएगा कि ऐसी वस्तुएँ खरीदना जो बहुत लंबे टाइम तक चले, जिसका रंग ना ख़राब हो, जो बहुत ही मजबूत हो, बहुत ही टिकाऊ हो, ऐसे ऐसा सामान लेना जो टिकाऊ हो, उसका रंग ना जाए, कम पैसे में डिज़ाइनर वस्त्र लेना, बच्चों के बच्चों के बड़े वस्त्र लेना, ये सब क्या हो गया, ये अब अप्रत्यक्ष में आता है। अप्रत्यक्ष आय क्या है, अप्रत्यक्ष आय वह आय होता है जिसमें पैसे खर्चा करके वस्तुएं एवं सेवाओं को प्राप्त करते हैं। इसमें क्या आता है, ऐसी चीज़ें लेना जो टिकाऊ हो, बहुत समय तक चले, जिनका रंग ना उड़े, और क्या हो, कम पैसे में अच्छी पौष्टिक चीज़ें लेना खाने वाली। ऐसा नहीं है कि ज़्यादा पैसे खर्चा करेंगे तभी हमें पौष्टिक चीज़ें खाने को मिलेंगी, नहीं, ऐसा भी नहीं है। मार्केट में या खेत में ही हम जो उगाते हैं उसमें भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आ गई। जैसे बहुत सारे उदाहरण हैं इसके कि कम पैसे में कैसे पौष्टिक चीज़ें खाई जाती हैं। इसको हम NUTRITION में पढ़ेंगे, NUTRITION का यहाँ पे ना लाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसमें क्या हो, बड़े जब छोटे बच्चे होते हैं वो बहुत ही जल्दी बढ़ते हैं, बहुत ही जल्दी लंबे हो जाते हैं, तो क्या उनका वस्त्र थोड़ा सा बड़ा लेना चाहिए। इससे क्या होता है कि आय हमारी बचत होती है, आय आय का नुकसान नहीं होता। ये सब क्या आएंगे, अप्रत्यक्ष आय में आएंगे। क्या होता है, वास्तविक आय, रियल इनकम जो है, रियल इनकम दो प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष आय, अप्रत्यक्ष आय। प्रत्यक्ष आय वह आय होता है जो बिना पैसे खर्च करके अब वस्तुएं एवं आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। घर के जितने भी मेंबर हैं, जितने भी कार्य घर के बाहर करवाए जाने वाले होते हैं पैसे देकर, वो घर के बाहर न जाएं, घर के लोग घर का ही काम कर लें। जैसे कोई अगर कोई पढ़ा लिखा इंसान फैमिली में है तो वो बच्चों को ट्यूशन दे दे, घर की महिलाएँ हैं वो घर का सारा काम संभाल ले। ऐसे क्या होता है, ये सब हो गया प्रत्यक्ष आय में। अप्रत्यक्ष आय में क्या होता है, पैसे खर्चे कर वस्तु, खर्चा करके वस्तु एवं सेवाओं को लेना पड़ता है। इसमें ऐसा सामान लिया जाता है जिसका कलर जल्दी ना उड़े, जो टिकाऊ हो, बच्चों के थोड़े बड़े वस्त्र लेना और कम पैसे में अच्छी चीज़ें लेना, ये सब क्या आ गया, अप्रत्यक्ष आय में आ गया। अब हम देखते हैं कि मानसिक आय क्या होता है। मानसिक आय कौन सी आय? मानसिक आय रियल में कोई आय नहीं है। जो भी चीज़ें, जो भी पैसे हम खर्च करते हैं उसको यूज करने के बाद अगर हमें संतुष्टि मिलती है तो वो क्या होती है, मानसिक आय। मानसिक आय क्या होती है, एक प्रकार की जो जो हमें संतुष्टि, जो हमें खुशी मिलती है वो होती है मानसिक आय। मानसिक आय में क्या आएगा, तो मानसिक आय ऐसी आय होती है जिससे हमें संतुष्टि मिलती है, ऐसी आय जो हमें संतुष्टि दे। मानसिक आय रियल में कोई आय नहीं होती है, दिखावा नहीं होता। ये फील करने की बात है कि जो भी चीज़, जो भी एफर्ट हम लगाएं उससे जो हमें पैसे आए हैं वो पैसे हम जिस चीज़ में लगाए हैं उसको यूज करने के बाद हमें संतुष्टि मिल रही है या नहीं, ये होती है मानसिक आय। ये खुद को फील होता है, ये इंटरनल होता है किसी का, वो खुद ही जान सकता है कि हमें संतुष्टि मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो इसके एग्जाम्पल के लिए हम मैनेजमेंट पढ़ लें तो ज़ाहिर सी बात है यहाँ पे हम गृहिणी या हाउस वाइफ का एग्जाम्पल देंगे। जैसे मान लो कि कोई गृहिणी या कोई हाउस वाइफ हो, वो अपने किचन में सबसे ज़्यादा वर्क जो है, सबसे ज़्यादा टाइम वो कहाँ पे लगता है, तो किचन में लगता है और सबसे ज़्यादा मेहनत भी लगता है किचन में। तो इसमें क्या होता है, जब कोई भी गृहिणी, जो कोई हाउस वाइफ हो, इतनी मेहनत करके कोई भी चीज़ बनाए और अगर उसे घर वाले खाने के बाद क्या बोल दें कि अच्छा नहीं बना, तो उससे क्या होता है कि उसके, उसे मानसिक संतुष्टि नहीं मिलती है, उसे अंदर ही अंदर क्या होता है, बहुत बुरा फील होता है। तो ये क्या होता है कि ये उसके लिए अच्छा नहीं होता है, उसे मानसिक आय या मानसिक संतुष्टि नहीं मिलती है। फॉर एग्जांपल दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो कि हमने कोई भी वस्त्र लिया है, बहुत महंगे डिज़ाइनर वस्त्र ले लिए हैं हम, लेकिन वो पहनने के बाद हमें अच्छा फील नहीं हो रहा, बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं हो रहा, तो वो क्या होगा, वहाँ पे भी हमें मानसिक संतुष्टि नहीं मिलेगी, मानसिक आय जो हमारा वो कंप्लीट नहीं होगा। तो जो भी हम एफर्ट लगाएँ, जो भी हम प्रयत्न किए हैं, उससे जो पैसे मिले हैं, जो इनकम हमारे पास आई है, उसका हम यूज़ जहाँ पर भी कर रहे हैं, चाहे वो किसी चीज़ को पहनने वाली चीज़ में खर्चा करें या अपनी लाइफ को या एजुकेशन में खर्च करें, कहीं भी खर्च करें, उसके बाद अगर उसको खर्च करने के बाद हमें संतुष्टि फील नहीं होती है तो ये क्या होता है, हमें मानसिक आय नहीं मिलती है।
तो ये होता है मानसिक आय। मानसिक आय क्या है? रियल में कोई आय नहीं है, ये हमारी संतुष्टि है कि हम जो चीज़ यूज़ किए हैं, जो भी पैसे खर्च किए हैं, उससे हमें संतुष्टि मिल रही है या नहीं मिल रही। आय के तीन प्रकार हैं। पहला होता है क्या है? पहला मौद्रिक आय, मनी इनकम होता है। दूसरा क्या? वास्तविक आय, रियल इनकम होता है। और तीसरा क्या है? मानसिक आय या साइकिक इनकम होता है। ये ये तीन आय हो गए। अब हम इसके आगे देखते हैं कि इसमें क्या होता है, आय के क्या क्या स्रोत हैं। अब इसके बारे में हम बात करेंगे। आय के स्रोत के बारे में अब हम देखेंगे। आय के स्रोत, आय के क्या क्या स्रोत हैं, कहाँ से हम आय प्राप्त कर सकते हैं, इसके बारे में हम देखेंगे। तो आय के स्रोत में पहला क्या आता है? सैलरी या वेतन। सैलरी या वेतन क्या होता है? तो जहाँ पर हम मेंटल एफर्ट लगाते हैं, जो भी चाहे टीचर हो या फिर वकील हो, कोई भी चीज़, डॉक्टर हो, ये सब क्या करते हैं, ये मेंटल एफर्ट लगाते हैं। उनका शरीर नहीं थकता है, वो काम करते हैं तो उनकी बॉडी नहीं थकती है, लेकिन उनका माइंड थक जाता है। तो यहाँ पे मेंटल एफर्ट लगा रहे हैं, तो इसमें क्या आएगा? सैलरी या वेतन। पहला हम देख लेते हैं सैलरी या वेतन क्या होता है। आय प्राप्त करने के तरीके में पहला क्या है? सैलरी। सैलरी या वेतन ये किसे मिलता है? जो मेंटल एफर्ट करते हैं, मानसिक प्रयास करने वाले को। सैलरी या वेतन जो मेंटल एफर्ट करते हैं उनको मिलता है। ये इनके एफर्ट पर डिपेंड डिपेंड होता है या इनके पद पर डिपेंड होता है। ये जो सैलरी है, जो जो वेतन है, ये किस पर डिपेंड करता है? तो उनके पद पर डिपेंड करता है। जैसे जिसका पद होगा उसी हिसाब से उसको क्या मिलेगी? सैलरी मिलेगी। किसी का बहुत ऊंचा पद होगा तो उसे ज़्यादा सैलरी मिलेगी, किसी का कम कम छोटा छोटा पद होगा तो उसे जो बड़े पद वाले हैं उनसे कम सैलरी मिलेंगी। तो ये क्या होता है? ये है, ये हो गया हमारा सैलरी या वेतन हो गया। इसमें क्या होता है कि पद के अनुसार जो जो गवर्नमेंट की तरफ से सेवाएं मिलती हैं, जो गवर्नमेंट सर्विस होते हैं वो भी इसमें आ जाते हैं। जैसे क्या होता है, ऊंचे पद वालों को क्या मिल जाता है, जो बहुत जिनका बहुत ऊंचा पद होता है, जैसे आईएएस लोग हो गए, उनको क्या मिलता है कि उनको गवर्नमेंट की तरफ से गाड़ी, रहने का घर, नौकर, ये सब मिल जाते हैं। उनको कई प्रकार के भत्ते भी मिलते हैं, वो सब क्या आ जाएंगे, इसमें आ जाएंगे सैलरी या वेतन में। तो इसमें और क्या आ जाएंगे, सरकारी सरकारी सेवाएं भी इसमें ऐड हो जाएंगी, ये इसी में ऐड होंगी सरकारी सेवाएं, जैसे गाड़ी, रहने का घर, नौकर, और इसमें भत्ता भी आ जाएगा। जो बड़े पद वाले, जो ऊंचे पद वाले लोग होते हैं, उनको गवर्नमेंट की तरफ से भत्ते भी मिलते हैं। क्या होता है, जैसे यात्रा भत्ता, यात्रा भत्ता हो गया, मकान भत्ता, एजुकेशन भत्ता, शैक्षिक भत्ता।
शैक्षणिक। क्या होता है, आय का पहला जो स्रोत है वो क्या है, सैलरी या इनकम। सैलरी या इनकम क्या होती है, तो ये उनके पद के अनुसार मिलता है, जिसका जैसा पद होगा उसी उसी हिसाब से सैलरी मिलेगी। ये क्या होता है, इसमें सरकारी सेवाएं या गवर्नमेंट सर्विस भी आ जाती है और इसमें कई प्रकार के भत्ते भी आ जाते हैं। अब हम दूसरा देखेंगे क्या होता है। दूसरी होती है मजदूरी। मजदूरी क्या है, दूसरी क्या है, मजदूरी। मजदूरी किससे मिलती है, तो जो फिजिकल एफर्ट लगाते हैं, जो शारीरिक प्रयास करते हैं, उनको मजदूरी मिलती है। शारीरिक शारीरिक प्रयास करने वाले को मजदूरी मिलती है। मजदूरी क्या होता है कि ये किसी किसी का उस पर टाइम पे डिपेंड करता है, किसी का डेली मिल जाता है, किसी का क्या होता है वीक में एक बार मिलता है, सप्ताह में एक बार मिलता है, किसी की मंथली होती है, किसी का ईयरली होता है, जैसे जिसका हो। जो मजदूरी होती है शारीरिक प्रयास करने वाले को मिलती है। और मजदूरी भी दो तरह की होती है। मजदूरी के दो प्रकार होते हैं। मजदूरी के कितने प्रकार होते हैं, दो प्रकार। एक तो टाइम के हिसाब से मिलता है। पहला क्या होता है, तो पहला क्या होता है, समय के अनुसार मिलता है, ये टाइम पर डिपेंड होता है। और दूसरा क्या होता है, दूसरा कार्य के अनुसार मिलता है, कार्य के अनुसार। मजदूरी क्या होती है, मजदूरी शारीरिक प्रयास जो फिजिकल एफर्ट लगाते हैं उनको मिलती है। मजदूरी भी दो तरह की होती है। पहला क्या होता है, टाइम पर डिपेंड होता है। पहले जो मजदूरी के प्रकार हैं वो टाइम पर डिपेंड होता है और दूसरा क्या है, कार्य के अनुसार होता है, वर्क पर डिपेंड होता है। जो जो टाइम पर डिपेंड होता है इसमें क्या होता है, किसी को हर दिन कोई ले लेता है, किसी को सप्ताह में वीक में एक बार मिलता है, किसी को मंथली मिलता है, तो किसी को ईयर में एक बार मिलता है। ये क्या होता है, टाइम पर डिपेंड होता है। और दूसरा का क्या होता है, कार्य के अनुसार। कार्य के अनुसार क्या होता है, जो मजदूर होते हैं, जो मजदूरी करते हैं, उनका भी एक लीडर होता है जो मजदूरी करवाता है। जैसे कंट्रैक्ट पे कोई चीज़ें, या आजकल क्या होता है, घर को किस पे बनवाते हैं, वो सब क्या होता है, कंट्रैक्ट पर देना, या जो मजदूर लोग होते हैं उनकी उनके भी जो लीडर होते हैं वो लोग इसमें आ जाते हैं। तो क्या होता है, कार्य के अनुसार मजदूरी होती है, उनको ज़्यादा ज़्यादा पैसे मिलते हैं। इसमें जो मजदूरी होते हैं, जो डेली डेली के पैसे ले लेते हैं, उन उनसे ज़्यादा मजदूरी, उनसे ज़्यादा कार्य, जो कार्य के अनुसार जो कार्य में निपुण होते हैं उनको इससे ज़्यादा मिलती है। तो ये हो गया मजदूरी या वेतन के अनुसार हो गया। जैसे ठेके पे जो घर बनवाते हैं, जो ठेके पे देते हैं, वो लोग इसमें आ जाएंगे, जो ठेके लेते हैं या ठेकेदार या कंट्राक्ट वाले आ जाएंगे। ये हो गया, पहली होगी सैलरी, दूसरा हो गया हो गया मजदूरी। अब हम तीसरा देखते हैं बोनस क्या होता है। ये सब आय के स्रोत हैं, आय प्राप्त करने के तरीके हैं। बोनस, तीसरा क्या है, बोनस।
बोनस में क्या होता है, जो बोनस को क्या कहते हैं, अतिरिक्त पैसा, अतिरिक्त पैसा कहते हैं बोनस। बोनस क्या होता है, अतिरिक्त, अतिरिक्त पैसा है ये। अतिरिक्त पैसा कैसे होता है बोनस, जिसका भी पद के हिसाब से या जैसे भी मान लो कि किसी की ये सैलरी पे डिपेंड करती है, जैसे जिसकी जितनी सैलरी होगी उसी के हिसाब से उसे बोनस भी मिलता है। बोनस ईयर में एक बार मिलता है, साल में एक बार या दो बार मिलता है। ये क्या होता है, संस्था के जो डेवलपमेंट है, संस्था के जो, जो भी लाभ होते हैं उस पर निर्भर करता है कि जो, जो भी संस्था चला रही है, संस्था वाइज होता है। तो ये अपनी संस्था जिस, जिसकी जो संस्था होती है वो खुद ही इसको चुनते हैं कि साल में एक बार देना है कि साल में दो बार देना। और ये क्या होता है, उसके जो है सैलरी पर डिपेंड करती है कि किसको कितनी, कितना बोनस मिलेगा। ये कभी-कभी दिवाली पे दिया जाता है या मतलब ये लाभ पर, जो संस्था उसके लाभ पर या अवसर पर सब पे डिपेंड करती है। ये, ये अतिरिक्त पैसा होता है। अगर किसी की सैलरी पाँच हज़ार रुपये महीने है तो उस, उसको भी साल में अगर एक बार मिलेगा तो बोनस भी क्या होता है, पाँच हज़ार। क्या होता है कि इसमें मानते हैं कि जो बोनस मिलता है वो इंसान जो भी व्यक्ति है उसकी सैलरी के हिसाब से मिलता है कि उसकी जितनी एक बार की सैलरी होती है उतनी बोनस मिलता है। एक बार की जितनी सैलरी होती है उतना साल में एक बार उसको बोनस मिल जाता है। तो ये क्या हो गया, बोनस हो गया, ये अतिरिक्त पैसा हो गया। दूसरा क्या आता है, रॉयल्टी। रॉयल्टी क्या होता है इसके बारे में देख लेते हैं। चौथा क्या है, रॉयल्टी। रॉयल्टी क्या होता है, जो बुक लिखते हैं, जो बुक के लेखक होते हैं उनको मिलता है ये। ये क्या होता है, बुक के लेखक की रॉयल्टी होती है या पारिश्रमिक होता है। ये रॉयल्टी क्या है, ये पारिश्रमिक होता है। ये किनको मिलती है, तो बुक लिखने वाले को मिलती है, बुक लिखने वाले लेखक को मिलती है। जो लेखक की पारिश्रमिक होती है, जो उनको, उनको जो पैसे मिलते हैं, उनकी जो इनकम होती है उसको क्या बोलते हैं, रॉयल्टी बोलते हैं। ये दो चीज़ों पर डिपेंड होता है। एक तो जो उनके बुक का, बुक को पब्लिश करते हैं, जो उनके बुक को छापते हैं उनको, और जो, जो लेखक होता है उनको, उनको, उनका दोनों का क्या होता है, एक समझौता होता है। ये क्या होता है, लेखक, लेखक और प्रकाशक, प्रकाशक ये दोनों पे डिपेंड करता है। ये दोनों का आपसी क्या होता है, ये दोनों का आपसी समझौता होता है। समझौता होता है कि जो प्रकाशक है, जो पब्लिशर है, वो क्या हो, कितना परसेंट इनकम लेगा और जो लेखक है वो कितने परसेंट इनकम लेंगे। तो क्या होगा, ये दोनों के बीच का समझौता होता है कि जितनी भी बुक छपेगी, जैसे मार्केट में बुक की मांग होगी उस हिसाब से बुक छपेगी, तो जिस हिसाब से बुक छपेगी उसी हिसाब से इन, इन दोनों का इनकम बनता है। इनका दोनों का आपसी समझौता होता है। जैसे मान लो प्रकाशक जो पब्लिशर है उन्होंने क्या मांगा कि हमें जो है फोर्टी फाइव परसेंट बेनिफिट चाहिए या इनकम चाहिए, और ये लेखक तो सेवेंटी फाइव जैसे जो मान ले ये उनके दोनों बीच का आप, आपसी समझौता होता है। ये हो गई रॉयल्टी। रॉयल्टी क्या है? जो बुक लिखते हैं लेखक को जो पैसे, जो पारिश्रमिक मिलते हैं उसे हम रॉयल्टी कहते हैं। अब आ गया ब्याज। ब्याज क्या होता है हम देख लेते हैं। ब्याज पांचवा क्या है? ब्याज। ये सब मनी इनकम के स्रोत हैं। इसमें से भी क्वेश्चन ज़रूर पुटअप होता है कि रॉयल्टी, बोनस कुछ भी ऐसे लिख दिया जाएगा, उसे पूछा जाएगा ये क्या होता है। अब हम आगे ब्याज। ब्याज क्या होता है? आज के ज़माने में सबको पता है कि ब्याज होता क्या है, इंटरेस्ट क्या है। तो इंटरेस्ट सब लोग जो फ्यूचर, फ्यूचर के लिए जितने भी पैसे इकट्ठे करके रखते हैं वो कहाँ रखते हैं? या तो बैंक में रखते हैं या तो पोस्ट ऑफिस में जमा करते हैं। जो, जो उनका इंटरेस्ट मिलता है, जो पैसे को कुछ दिन के लिए वो फिक्स करके जमा कर देते हैं, उस जो उनका खुद का पैसा है, जितना उनका फिक्स पैसा है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन उसके साथ क्या होगा, इंटरेस्ट मिलेगा। वो ये क्या होता है, हर बैंक का, हर पोस्ट ऑफिस का अलग-अलग होता है। ये अलग-अलग जहाँ जहाँ जिस संस्था की जितनी इनकम, जितना इंटरेस्ट होगा, जितना ब्याज होगा, उसी हिसाब से ये मिल जाता है। तो ये जो फ्यूचर के लिए हम पैसे बैंक में जमा करके रखते हैं उसके साथ ये मिलता है, इंटरेस्ट होता है। ये किराया क्या होता है आप देख लेते हैं, हम छठवां देख लेते हैं क्या है किराया। छठवां आय के स्रोत क्या है? किराया। किराया क्या होता है? हमारी जो खुद की चीज़ें होती हैं उसके यूज के बदले में जो पैसे मिलते हैं वो किराया होता है। कोई भी चीज़ हो, कोई भी सामान हो, सामान के उपयोग के बदले में मिलता है, मिलता है। ये क्या होता है? ये परमानेंट नहीं होता है या अस्थाई नहीं होता है, यह स्थायी नहीं है। किराया क्या होता है? हमारी चीज़ के उपयोग के बदले में जो हमें पैसे मिलते हैं, जो इनकम आती है, वही क्या होता है? किराया होता है। ये स्थायी नहीं होता, ये परमानेंट नहीं होता। मान लो कि फॉर एग्जांपल, इसके लिए सबसे बढ़िया एग्जांपल है घर। आज के ज़माने में क्या है, घर बनवा कर लोग किराए पे दे देते हैं, उससे जो पैसे जो इनकम आते हैं वो उनका किराया हो गया। किराए, किराए में क्या हो, कोई भी चीज़ हो जो दूसरे लोग उपयोग करके देते हैं पैसे, वही होता है किराया। ये स्थायी नहीं होता, कभी इसमें रहते भी हैं लोग, कभी किराए पे चढ़ भी जाता है और कभी नहीं जाता है। तो ये क्या हो गया, किराया हो गया हमारा। अब हम आते हैं, देखते हैं लॉटरी क्या होती है। लॉटरी सातवां क्या है, लॉटरी। लॉटरी भी इनकम के स्रोत के स्रोत में आते हैं कि इनकम, इनकम के स्रोत में ये भी आता है। लॉटरी क्या होता है, लॉटरी में क्या होता है, एक लकी नंबर होता है, लकी नंबर होता है, उसको स्क्रैच करने के बाद अगर लकी नंबर हमारे जो कूपन है, जो भी हमें मिला मिला है कूपन, उसका नंबर यदि लकी नंबर से क्या हो गया, मिल गया तो हमें पैसे मिल जाते हैं। ये लॉटरी क्या होता है, एक तरह का जुआ होता है। इसमें अगर लकी नंबर मिल गया, जिसका जो कूपन है उसमें अगर लकी नंबर जो लिखा है, जो तय किया गया वो नंबर अगर मैच कर जाता है तो हमें पैसे मिल जाते हैं। ये होता है लॉटरी। इसे लिखने की इसे ज़रूरत ही नहीं है कि लॉटरी क्या है। तो लॉटरी क्या होता है, एक कूपन होता है। इसमें क्या होता है, एक लकी नंबर होता है। यदि हमारा कूपन, जब हम एक कूपन को स्क्रैच करते हैं तो अगर वो जो हमारे कूपन में नंबर है वो लकी नंबर से अगर मैच कर गया तो हमें क्या मिल जाता है, हमें पैसे मिल जाते हैं। ये होती है लॉटरी। अब हम दूसरा देखते हैं क्या होता है, छात्रवृत्ति क्या है। छात्रवृत्ति, छात्रवृत्ति, छात्रवृत्ति किसे कहते हैं? स्कॉलरशिप जो हमें स्कूल से मिलती है या कहीं से किसी भी संस्था से मिल जाती है, वो क्या होती है, छात्रवृत्ति होती है, स्कॉलरशिप होती है। स्कॉलरशिप किस लिए मिलता है? स्कॉलरशिप इसलिए मिलता है कि जो अच्छे विद्यार्थी हैं उनकी पढ़ाई रुके ना, उनकी पढ़ाई कंटिन्यू रहे, उनकी पढ़ाई लगातार चलती रहे, इसलिए क्या मिलती है, छात्रवृत्ति मिलती है। ये क्या है, जो मेधावी छात्र हैं, मेधावी छात्रों की पढ़ाई लगातार कंटिन्यू चलती रहे, ये क्या होती है, इसलिए मिलती है, छात्रवृत्ति मिलती है। अब हम आ जाते हैं, देखते हैं पेंशन क्या होता है। नौवां क्या है, पेंशन। पेंशन कब मिलती है हमें? जब सेवानिवृत्त के हर महीने जो पैसे मिलती है, जैसे सेवानिवृत्त जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं उनकी जब सेवा, जब उनकी सर्विस समाप्त हो जाती है, जब वो घर पर बैठ जाते हैं तो क्या मिलता है उनको, पेंशन मिलता है। ये इन इसमें भी क्या होता है, इनकी सैलरी पर डिपेंड करता है। जैसे जिसकी सैलरी होती है उस सैलरी का मानते हैं कि फिफ्टी परसेंट क्या मिलता है, पेंशन मिलता है। तो हर महीने जो पैसे मिलते हैं सेवानिवृत्ति के बाद, हर महीने जो इनकम हमारे पास आता है वो क्या होता है, पेंशन होता है। सेवानिवृत्ति के बाद हर महीने जो पैसा मिलता है वही पेंशन है। ये भी किस पे डिपेंड करता है, तो ये भी सैलरी पे डिपेंड करता है। जिनकी गवर्नमेंट जॉब होती है ये उनको मिलता है, पेंशन मिलता है। अब हम देखते हैं कि ग्रेचुइटी क्या होता है। ग्रेचुइटी सब आय के स्रोत है और सब सब इम्पॉर्टेंट है, सबको एक बार पढ़ लो, सब याद हो जाएगा। नौवां क्या है, दसवां है ग्रेचुइटी क्या है? ग्रेचुइटी क्या होता है? ये इसमें क्या होता है, इसमें सारे पैसे हमें इकट्ठे मिल जाते हैं। सेवानिवृत्ति, जब हमारी सेवा, जब हमारी सर्विस समाप्त होती है तो सब सर्विस जब समाप्त होती है, जब हमारा क्या होता है, जब हमारी सेवा समाप्त होती है तो हमें जो पैसे होते हैं वो पेंशन के रूप में हर महीने ना मिलकर एक ही बार में इकट्ठे पैसे मिल जाते हैं। जब हम रिटायर होते हैं तो इकट्ठे पैसे जो मिलते हैं वो होती है ग्रेचुइटी। क्या होते हैं इसमें? रिटायर होने के बाद, होने पर एक साथ एक साथ मिली धनराशि को, मिली धनराशि को ग्रेचुइटी कहते हैं। ग्रेचुइटी के क्या होती है? जब हमारी जब हमारी सर्विस समाप्त होती है, जब हम रिटायर होते हैं, जो हमें एक साथ इकट्ठे पैसे मिलते हैं, एक मुश्त धनराशि मिलती है, एक ही बार में सारे पैसे मिल जाते हैं, वो क्या होती है? ग्रेचुइटी होती है। अब हम देखते हैं कि उपहार क्या होता है। गिरावा क्या है? इलेवन क्या है? उपहार। उपहार तो सबको पता है उपहार क्या होता है। कोई भी शादी, पार्टी, विवाह, मुंडन कुछ भी हुआ जो हमें दूसरों के द्वारा चाहे पैसा मिल जाए चाहे कोई वस्तु मिल जाए, ये क्या होता है? उपहार होता है। दूसरों को, दूसरे के द्वारा जो धन, जो इनकम हमारे पास हो रहा है वो वस्तु भी हो सकती है, वो वो पैसा भी हो सकता है। उपहार क्या होता है? दूसरों के द्वारा, दूसरों के द्वारा मिला, दूसरे के द्वारा मिली धन या वस्तु, ये क्या होता है? उपहार होता है। अब हम देखेंगे लगान क्या होता है। लगान, लगान के बारे में हम देख लेते हैं कि लगान क्या होता है। लगान क्या होता है? लगान में जैसे हमारी ज़मीन है, हम अपनी ज़मीन किसी को, हमारे पास खेत है, हम अपनी खेत किसी को दे दिए उसे फसल उगाने के लिए, तो उसमें क्या होता है, हम फिफ्टी फिफ्टी कर लेते हैं, आधा आधा कर लेते हैं ज़मीन। जो ज़मींदार लोग होते हैं वो अपनी ज़मीन किसी और को काम करने के लिए, फसल उगाने के लिए दे देते हैं। जब अनाज उग जाता है तो क्या होता है, उसमें फिफ्टी फिफ्टी कर लेते हैं, मतलब आधा आधा बांट लेते हैं। यही क्या होता है? लगान होता है। लगान क्या होता है? लगान भी लिखने की ज़रूरत नहीं, ऐसे ही समझ जाएंगे कि क्या होता है। जो ज़मींदार लोग होते हैं वो अपनी ज़मीन को किसी और को दे देते हैं काम करने के लिए, फसल उगाने के लिए, और जब वो फसल उगा लेता है उस तो उसमें क्या करते हैं, आधा आधा बांट लेते हैं। यही क्या होता है, आधा आधे अनाज को बांट लेते हैं। ये क्या हो गया, लगान हो गया। तो आज हम पूरा मनी मैनेजमेंट पढ़ लिए हैं। अब कल हम पढ़ेंगे व्यय। व्यय क्या होता है इसके बारे में जानेंगे। आज हम पूरे मनी मैनेजमेंट का चैप्टर जो टॉपिक है हमारा समाप्त हो गया।
आज हम पूरे मनी मैनेजमेंट को देख लिए कि इसमें क्या है, कितने तरीके हैं, कितने आय के कितने प्रकार हैं। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। सो थैंक यू, मिलते हैं अगले चैप्टर में, अगले टॉपिक में।